यस। अध्यक्ष महोदय, मैं राष्ट्रपति जी के भाषण पर धन्यवाद के प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ, किंतु बहुत बात ऐसी है जो उनके भाषण में नहीं आई हैं। यह बातें आ भी नहीं सकती थी क्योंकि समय का अत्यंत अभाव था। इस संबंध में मैं भी बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, किंतु समय का अभाव मेरे पास भी है। इसलिए मैं सबसे पहले मुख्य बातों पर ही अपने विचार प्रकट करना चाहूँगा। Stop para. सबसे पहली बात जो मैं इस सदन के सामने रखना चाहता हूँ वह देश की रक्षा से संबंधित है। इससे पहले हमारी पड़ोसी देशों से बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ हो चुकी हैं। इन लड़ाइयों के फलस्वरूप हमारे देश के कई भागों को उन्होंने अपने कब्ज़े में रखा हुआ है, किंतु हमारी सरकार ने उन्हें हटाने के लिए कोई प्रयत्न नहीं किया है। केवल बातें ही बातें चलती हैं। मैं चाहता हूँ कि इस बारे में भी सदन की पूरी स्थिति स्पष्ट होनी चाहिए। दूसरी बात मैं यह कहना चाहता हूँ कि विदेशों के साथ हमारे संबंध ऐसे होने चाहिए जिनसे हमारे ऊपर जब कोई हमला।
करें तो हम नहीं कह सकें कि कौन हमारा दोस्त है, कौन हमारा मित्र है और किसका भरोसा हम नहीं कर सकते हैं। किंतु आज तक ऐसा देखा गया है कि जब कभी हमारे देश पर ऐसे संकट की स्थिति आई है तो हमें अपने ही पैरों पर खड़ा रहना पड़ा है और कोई भी हमारे साथ नहीं आया है। जिन देशों को हम मित्र कहते हैं, उन्होंने कुछ ऐसी व्यवस्था कर रखी है जिससे भय लगता है। ऐसे मित्र देशों के जहाज़ी बेड़े भी हमने हिंद महासागर में बढ़ते हुए देखे हैं। पहले भी एक देश हमारा घनिष्ठ मित्र था और उसे हम अपना भाई मानते थे, किंतु बाद में हुई घटनाओं से ऐसा अनुभव हुआ कि राजनीतिक में किसी भी मित्रता का संबंध स्वार्थों से अलग नहीं हो सकता। इसलिए मेरा अनुरोध है कि सभी लिहाज वाली बातों को छोड़कर हमें अपनी सुरक्षा की व्यवस्था पर पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए। स्टॉप पैरा। इसके अतिरिक्त मैं यह भी कहना चाहता हूँ कि हमें अपनी नीति को बनाए रखना चाहिए तथा छोटे बड़े सभी देशों के साथ अपने संबंध मैत्रीपूर्ण रखना चाहिए। कभी कभी देखा गया है कि इस संबंध में हमारी सरकार बिल्कुल एक तरफ़ा निर्णय ले लेती है, जिससे ऐसे देशों के साथ संबंध कायम रखने में कठिनाई होती है। स्टॉप।